अलो, हाजी, गूरी बीवनिंग, क्या हाल, चाहल, कैसे हो, और वन्स अगेन, टेस्ट बुक के प्लाटफॉर्म पर आप सभी का जो है, वो स्वागत करते हैं, चलिएगा, आज के सेशन में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज के सेशन में हम लोग फेमा वर्सेस फेरा चलिएगा, तो स्टार्ट करते हैं, आज का सेशन, थोड़ा सा मैं बेसिक इंफॉर्मिशन देदू, कि मेरा यह जो क्लास होता है, डेली, आट बजे होता है, टेस्ट बुक के यहां पर, वाइटी प्लाटफॉर्म पर, और टेस्ट बुक के अप पर, मन्डे टो फ्राइड डेली हमारा एक फ्री क्लास जो है, डेट घंटे का चलता है, टेली ग्राम चैनल है, इसको आप जॉइन कर लीजेगा, ताकि आपको जो मेरे क्लासे के लिंक है, पीडिएफ है, नोटस है, जो भी मैं प्रोवाइट करूंगी, वो आपको टाइम टो टाइम मिलते रहे, और इंट्रेक्शन भी आप मेरे साथ यहां पर कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक गिवन है, यहां पर बारकोड भी स्कैन भी कर सकते हैं, या अट दारेट प्रियंका मैं टेश्ट बूक लिख के मेरे को सर्च भी कर सकते हैं, टेली ग्राम के, क्लियर चलिएगा, तो फेरा वर्चेस फेमा में पढ़ने से पहले, सबसे पहले आपको पता है कि पहले आपका फेरा आया था, हाना फेरा आपका कब आया था, तो फेरा आपका जो आया था, वो 1973 में आया था, हाना फेरा आपका कब आया था, 1973 में आया था, हमारा topic ही क्या है हमारा topic है FARA versus FEMA यानि FARA Act में और FEMA Act में क्या difference है ठीक है तो FARA आपका कब आया था फेरा आपका बात हो रही है बहुत पहले कि 1970 की बारे में बात हो रही है 1970 का तो समय था जो हमारा देश था उसके पास foreign reservation का क्या था crunch था crunch का मतलब हमारे देश के पास foreign reserve नहीं था और आपको पता है कि किसी भी देश के wealth को हम लोग पहले foreign reserves पिस कंट्री के पास कितने फॉरंड रिजर्व नाप उप्रमन माना जाता है तो यहां पर आपका क्या है कि यहां पर पहले जो थे 1970 के बारे मैं बात करूँ तो उसे में फेरगे नहीं बना था तो भारत के पास बहुत ज्यादे मात्र में विदेशी पुझी नहीं थी या भारत का financial condition बहुत जादा अच्छा नहीं था तो भारत ने सोचा उस समय कि यहां पर जो भी पैसे का लेंदेन हो रहा है जो भी आपके foreign exchange हो रहे है विदेशी पुझी का जो भी आवा कमन हो रहा है उसका actual data नहीं मिल पा रहा है कितना पैसा आ रहा है कित regulation act लाने से कि जो भी आपका foreign exchange होगा जो भी उसका आवागमन होगा उस पर हमारा नजर रहेगा और हमको time to time जो है उसका update मिलते रहेगा इससे हमारे पास foreign reserve का जो quantity है वो हमारा increase कर जाएगा यह सोचा गया और यह सोच कर foreign exchange regulation act लाया गया कि अब भारत में जो भी foreign currency का जो भी यानी नजर रखी जाएगी कि पैसा कहा जा रहा कैसे जा रहा कोई भी यहां पर पैसा जो है दाएबाए नहीं होगा कोई घुटाला नहीं होगा यहां पर हमने पूरा कड़क नजर रखेंगे और strict regulation के उद्धिश से फेरा यानि के foreign exchange regulation act लाया गया लेकिन हुआ कि इसका प government ने क्या किया जब foreign exchange regulation act government ने लाया ना तो उसे सारा rule regulation को बड़ा hard कर दिया बड़ा tough कर दिया कि अगर आपको import करना होगा export करना होगा वहां से permission लो वहां से permission लो वह पेपर बना वह पेपर बना तो यह सारे बहुत चीजों को उन्होंने क्या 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 इस्टिक्ट करने का गया और इसका इंडियन government पर उल्टा असर पड़ गया क्या पड़ गया इसका उल्टा असर पड़ गया कि जो लोग थे या जो भी आपका काम जो सोच कर किया गया था वह actually ऐसा नहीं हुआ हमारा जो foreign exchange market था वो और थोड़ा सा गडबर हो गया गडबर होने का मतलब कि वहा पर import exposed करने आने के लिए डर रहे थे कि बहुत time taken है बहुत लेंदी चल रहा है मतलब interest नहीं ले रहे थे यहां पर main रखा गया था कि हमारा foreign exchange वो इंक्रीज करेगा लेकिन यहां पर जब यहां पर लोग ही जब interest नहीं लेंगे तो foreign exchange हमारा इंक्रीज कैसे करेगा तो regulation इतना क्या बोला और आपको याद भी होगा कि यह दोनों की बीच में एक बहुत important चीज हुआ था बहुत economic एक बहुत important economic reforms आया था याद है ना वो कब आया था 1991 ने आया था तो यहां पर economic reforms में जो बात की गहीं थी क्या कि हम लोग देंगे हम लोग छूट देंगे globalization होका यह सब LPG तीन वर्ड यहां पर आया था तो यहां पर बोलागे कुछ objective भी change किये गए कुछ features भी change किये गए और इसके बाद FEMA को launch कर दिया और FEMA ने फेरा को replace कर दिया कब replace किया 1999 में FEMA ने इसको replace कर दिया और बोला गया कि हम regulation नहीं करेंगे हम आप regulation जो है करेंगे ही नहीं हम management करेंगे जो भी पैसा जा रहा है हमारे देश से हम उसका management सही से उसको एक खाता वाता बना के उसको हम सही से लिखेंगे हम अब regulation नहीं करेंगे जो इंडियन government थी उन्होंने अपना जो objective उसको थोड़ा सा modify किया थाकि business जो है वो हमारा सही से चल सके और लोग इसमें participate करे तब तो जाके foreign exchange हमारे पास आएगा na regulation तो लोगों को हम जो है foreign exchange का management करेंगे ठीक है और 1999 में यह act जो है आपका आया गया फेमा जो है वो लाने का जरूरत क्यों पड़ा क्योंकि फेरा जो आपका 1973 में आया था उसको हम लोग बात करेंगे कब फोर्स में आया कब नहीं यह आपका satisfactory नहीं रहा जो सोचकर हम लोगों किया ना उसक में क्या करना पड़ा कि आपका however को बंद करना पड़ा और फेमा को लाना आप यूञकि जो अबजिफ मैंने सोचा था फुलफिल हो गया रहता तो घ्रा कोấpत करने का जरुथ हुआ पड़ता रहना लेकिन फुलफिल हुआ ने तो वह कुछ रिच् चलाए, आप वन भैं इसको समझियेगा पार्लीयमेंट में फेरा को कब पास किया गया? 1973 में पार्लीयमेंट में फेरा को पास किया गया उसके बाद FEMAA औहो sorry उल्टा हो गया, स्टार्टिंग इगलत हो गया द्यान दीजिएगा यहां पर आपका FEMAA है, यहां पर आपका FEMAA ह सब्सक्राइब दोनों को पास करने का यह वो आपका अलगा के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे तो फेमा में आपका 49 सेक्षिन है 49 section में 12 section जो है वो optional है और rest जो है वो आपका provision है फेरा में 81 section है और इसमें क्या 32 section जो related है वो आपके optional part से और rest जो है वो penalty और appeal से है छलिएगा थोड़ा सा एक सेकेंड का मेरे को time दीजेगा न एक सेकेंड का मेरे को time दीजेगा न चलिएगा उसके बाद यहां पर यह हो गया section के बारे में अब आगे चलते हैं terms के बारे में फेरा में क्या था ना फेरा में कोई terms को नहीं बताया गया था फेरा में खाली बोला कि हम लोग करेंगे लेकिन terms जो है क्या maintain करेंगे क्या नहीं करेंगे उसमें कुछ elaboration ने किया गया था यानि कोई भी terms जो है कोई भी शर्ते जो है वो परिभाशित नहीं की गई थी लेकिन जब फेमा आया तो वहां पर कुछ-कुछ technical word भी आए कुछ-कुछ terms भी आए यहां पर आपको capital account के transaction को लेकर, current account के transaction को लेकर, person, service यह सारे terms आपके use किये गए यहां पर person का मतलब क्या होता है, authorized person किसको माना जाएगा, क्या-क्या service जो है वो फेमा के अंदर आएगा, हम लोग capital account maintain करेंगे और current account maintain करेंगे, capital में क्या आएगा और current में क्या आएगा, यह सब को जो चीज़ फेमा में कितना है, 49 section तर पहले आपका 81 था, उसको section को कम कर दिया गया और 49 section जो है आपका फेमा कैंदर करता है, चलिएगा, थौरसा आगे बढ़ते हैं, आगे और भी और भी पॉइंट, टोड़क, 10 पॉइंट हम लोग comparison करेंगे, आगे बढ़ते से पहले थौरसा में information द हुआ है, that is called आपका सपनों की उड़ान, 20 से 22 जुलाई तक आपका sell चल रहा है, जहां पर आपको 8 मंत का जो course है, वो only 8,835 रुपीज में मिलेगा, और यह कब मिलेगा, जब आप मेरा code यूज करोगे, PSINGH, यह मेरा code है, इसको अप्लाई करके आप पुड़ा 8 मंत का सब्स करेगा, इसका object क्या था, फेरा का object क्या था, फेरा का object जो था, वो था control करना, नियंतरन करना, विर्यमित करना और प्रतिबंधित करना, मैंने आपको क्या बोला कि नाम से ही समझो, regulate कर रहा है, यानि control कर रहा है, लेकिन FEMA जो है न, वो FEMA में कुछ control वगेरा नि, बोला कि हम आपको external trade को बरहावा देंगे, external trade का मतलब क्या होता है, external trade का मतलब होता है, international trade क्या आप other country से जाए, import कीजे, export कीजे, आप import, export करेंगा, automatic मेरे पास foreign reserve आएगा, तो इसने trade पर focus किया, applicable liberty के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे, तो limited to three times the sums involved if it is quantifiable, और अगर ये quantifiable है, तो three times जो है, वहाँ पर क्या बात किया गया था, three times का limitation दिया गया था, और यहाँ पर फेरा में जो बात था, वहाँ पर क्या था, इंडिया and to branch and agency outside डाइंड है, ये act जो applicable है, वो किस पर applicable है, आपका, all citizens of India पर क्या है, यहाँ पर applicable है, force में कब आया था, force में आना और act में आना दो हाँ, अब दिखर आया आपको चलिएगा, अब ठीक है, अब यह force में कब आया, एक तो act आना होता है, और एक force में आना, मतलब उसने काम करना कब शुरू कर दिया, तो फेरा जो force में था, वो कब आया था, उल्टा हो गया थोगा सा ध्यान दीजेगा, ठीक है न, फेरा जो force में आया था, वो कब आया था, एक जन्वरी 1974 को, act बन गया था, आपका 73 को, force में आ गया था, एक जन्वरी को, और फेरा जो है, वो force में कब आया, तो 1999 में act बन गया था, और जून 2000 में यह आपका force में आ गया, ओके, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं, तो फेरा को जो है, extensive power यहाँ पर दिया गया था, फेरा को क्या दिया गया था, extensive power दिया था, क्योंकि उसका कामी था, rule regulate करना, control करना, प्रतिबंधित करना, यह सारा काम, लेकिन फेरा को उतना ज्यादा power नहीं दिया गया, क्योंकि भारत एक बर भुकत चुकी थी, कि फेरा का effect उतना अच्छा नहीं आया था, तो same power वो फेरा को क्यों देगे, simple सी बात है, तो उसने क्या किया, जो फेरा को power दिये गया थे, उसको थोड़ा सा restrict कर दिया, कि भई देखिए आपका इस इस एरिया में जो है, वो power है, आप management पर ध्यान दिजे, आप import, export पर ध्यान दिजे, आप actionable trade को बढ़ा, यह सब वहाँ पर limitation डाल गया था, authorized person का definition यहाँ पर आपका दिया गया, जो फेरा था, वहाँ पर उसका जो limitation था, फेरा का limitation बहुत ही आपका, फेरा में person का limitation दिया गया था, person का मतलब एक बहुत limited way में दिया गया था, लेकिन जब आपका फेमा आया, तो उसमें जो person है, उसको थोड़ा सा include किया गया, मतलब इसके अंदर में आपका bank भी include किया गया, उसके बाद फिर आपका जो है, जो पहले आपका फेरा में include नहीं था, फेरा में क्या था, फेरा में money था, offshore था, banking units था, यह सारा कुछ था, और यहाँ पर फेमा में क्या किया ग यानि foreign exchange को क्या करना, regulate करना, conservate करना, लेकिन फेमा का जो उद्देश्य था, वो क्या था आपका कि उसको management करना, फेमा और फेरा में आपका बेसेकली यह डिफेरेंस है, खाली आपको यह समझना है, कि government पहले फेरा लाया, फेरा के लिए जो objective रखा था उसने कि हाँ ये होगा कि foreign reserve जो है वो हमाई increase करेगा लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्योंकि rule regulation बहुत सकते और आपको पता है कि आज के date में ease of doing business का concept चल रहा है हना हम लोगों ने पढ़ा भी है ease of doing business कि जितना easy cg आप business को लेकर जा सकते हैं उतना ज्यादा आपके लि करी था कि trade बढ़ाओ trade बढ़ाओ trade बढ़ेगा या export आपका जो है वह आपका ज्यादा होगा तो automatic foreign reserve हमारे पास आजाएगा तो चलिएगा यहीं तक आज का जो session इसको रखते हैं जो सारे अपडेट है वह आपको मेरे telegram channel पर मिल जाएंगे सारे अपडेट्स के लिए telegram channel को किलवा दे रही हो description से आप जाके उसको क्या कर सकते हैं directly joint कर सकते हैं या इसको आप जाके scan कर लिजेगा तो भी आप इसको joint कर पाएंगे बाबाई take care all the very best bye